सभी अध्यापक एवं बच्चों को मेरा नमस्कार। एजुसेट ब्रॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज हम इलेवेंथ क्लास के लिए फिजिक्स प्रैक्टिकल्स की श्रृंखला में हम दूसरा experiment to measure the diameter of a given wire using screw gauge. हम screw gauge की सहायता से दिए हुए तार का डायमीटर निकालेंगे। अगर हमें इस तार की लंबाई भी मालूम हो तो हम इस तार को एक बेलन के रूप में ले सकते हैं, तो हम इसका वॉल्यूम भी निकाल सकेंगे। दूसरा, अगर हमारे पास कोई पतली चादर है, थिन शीट है, तो हम उसकी मोटाई भी निकाल सकते हैं या उसका हम गेज का पता कर सकते हैं। तीसरा, पेपर है तो हम उसकी भी मोटाई निकाल सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरे पास screw gauge है। अब हम इसके नाम पर विचार करें, इसका नाम screw gauge क्यों है? गेज मीन्स किसी चीज़ का डायमीटर या उसकी मोटाई नापना, और स्क्रू का मीनिंग हुआ कि यहाँ पर आप ध्यान से देखें, इसकी जो बनावट है स्क्रू जैसी है। इसकी सहायता से हम किसी तार की मोटाई निकालते हैं, तो इसका नाम हुआ screw gauge. आज के एक्सपेरिमेंट के लिए हमें बहुत थोड़े सामान की आवश्यकता पड़ेगी। पहला, हमें screw gauge की आवश्यकता होगी। दूसरा, एक पतला तार, और तीसरा मीटर स्केल, या चाहें तो आपके ज्योमेट्री बॉक्स में छोटा स्केल हो तो उसको भी हम काम में ले सकेंगे। आइए सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ screw gauge, या हम इसको माइक्रोमीटर भी कहते हैं। आइए हम सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ माइक्रोमीटर स्क्रू को जानें। इसका सिद्धांत क्या है? When a screw is rotated clockwise और एंटी क्लॉकवाइज, यहां पर आप देखें इस स्क्रू को चाहें तो हम इसको क्लॉकवाइज घुमाएं, आप यहां पर ध्यान से देखें ये आगे की तरफ बढ़ेगा, और चाहे इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं तो यहां पर आप देख रहे हैं ये गैप बढ़ता जा रहा है।
यहाँ पर एक बात आप ध्यान दें, इसको मैं सर्कुलर रोटेशन दे रहा हूँ तो यहाँ पर लीनियर रोटेशन, तो यहाँ पर लीनियर डिस्प्लेसमेंट होता है। When a screw is rotated clockwise और anti clockwise, there is two type of motions associated with the screw. आपने देखा एक तो लीनियर मोशन होता है और दूसरा rotational motion. Suppose an accurately cut single thread screw is rotated in some closely fitting nut. यहाँ पर आप देखें इस स्क्रू में ये जो चूड़ियाँ बनी हुई हैं या थ्रेड्स हैं, क्लोजली स्पेस्ड हैं, पास-पास हैं और इन सब में अंतराल एक जैसा है। यहाँ पर आप इस बात को भी ध्यान दें, एक चूड़ी का हेड या एक चूड़ी का जो ऊपरी सिरा है और दूसरी चूड़ी का जो ऊपरी सिरा है, इन दोनों के गैप को हम बोलते हैं चूड़ी अंतराल या पिच। और यहाँ पर इस screw gauge का पिच जब हम इसको एक पूरा रोटेशन देते हैं तो इस लीनियर स्केल पर यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ मार्क्स लगे हुए हैं, ध्यान से यहाँ पर देखें, ये मिलीमीटर के मार्क्स हैं। जब हम इस सर्कुलर स्केल को पूरा रोटेशन देते हैं तो ये एक मिलीमीटर पीछे या आगे जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ध्यान से देखें, इसको मैं घुमाता हूँ तो ये पीछे की तरफ आप हटते हुए देख रहे होंगे। यहाँ पर आपको सर्कुलर स्केल को दिखाते हैं, इसका एक अलग से पार्ट हमने यहाँ पर ये लिया है। यहाँ पर आप ध्यान से देखें, इस सर्कुलर स्केल पर आप जीरो भी देख रहे हैं और इसके बैक साइड में इसकी नंबरिंग स्टार्ट होती है फाइव, टेन, फिफ्टीन इस तरीके से, और आप यहाँ पर देख रहे हैं फिर एटी, एटी फाइव, नाइन्टी, नाइन्टी फाइव इस तरीके से इस सर्कुलर स्केल पर जो यहाँ पर ये मेरे हाथ में है और आप सामने स्क्रीन पर इसका बड़ा रूप देख रहे हैं, जीरो से सौ तक इसमें मार्क्स बने हुए हैं। इसका मतलब ये हुआ इस सर्कुलर स्केल पर हंड्रेड डिविजन्स हैं। The linear distance moved by the screw head is directly proportional to the amount of rotation given to the screw. यहाँ पर आप देखें, ये जो लीनियर डिस्टेंस है या ये गैप है, जितना ज़्यादा हम इस सर्कुलर स्केल को मूव करेंगे उतना ही ज़्यादा ये गैप होगा। The linear distance moved by the screw head during one complete rotation of the screw is called the pitch.
यहाँ पर हम समझें कि जब हम इसको एक कंप्लीट राउंड देते हैं तो जितना डिस्टेंस ये हमारे पास लीनियर स्केल आगे या पीछे जाती है वो हमारे पास कहलाता है pitch. It is also equal to the distance between two successive threads on the screw. या ये कह सकते हैं, आप यहाँ पर देख रहे हैं इस screw gauge में इन चूड़ियों के जो हेड्स हैं उन दोनों के बीच की दूरी पिच कहलाती है। It is usually 1 mm और 0.5 mm। हमारे पास जो screw gauge है उसमें इन दोनों चूड़ियों के बीच की दूरी 1 mm है, लेकिन इससे ज़्यादा एक्यूरेट screw gauge में ये 0.5 mm तक भी होती है। आइए देखें, suppose the circular cap whose circumference is divided into 100 equal parts. अभी आपको मैंने एक डायग्राम भी दिखाया था, यहाँ पर भी आप ध्यान से देखें। जैसा कि आप देख रहे हैं इस सर्कुलर कैप को 100 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। जब हम इसको एक बार पूरा घुमाते हैं तो इस पर ये एक एम एम आगे या पीछे होता है। This is the minimum distance. अगर हम इसका एक इस अगर हम इस सर्कुलर स्केल का सिर्फ एक खाना खिसकाएँ तो इसका मीनिंग ये हुआ इस लीनियर स्केल पर एक मिलीमीटर का एक बटे सौवां हिस्सा हमने आगे या पीछे मूव किया है। This is the minimum distance one by hundreds of millimetre which the screw can accurately measure. We call this characteristics of screw as its least count. इसका मतलब ये हुआ, इसका लीस्ट काउंट हुआ एक मिलीमीटर का सौवां हिस्सा या वन बाई हंड्रेड। ये हमारे पास होगा point zero one millimetre. Least count of the screw is defined as the ratio of pitch of the screw to the total number of divisions on the circular scale. The unit of least count is same as that of the pitch. आइए यहाँ पे देखें हम, लीस्ट काउंट हमारे पास हुआ, least count is equal to pitch divide by total number of divisions on the circular scale. यहाँ पर अभी मैंने आपको बताया था कि हमारे पास इसका पिच है 1 mm और इस सर्कुलर स्केल पर डिविजन्स हैं 100, तो हमारे पास लीस्ट काउंट हुआ 1 mm divide by 100 is equal to 0.01 mm।
यहाँ पर मैं आपको जानकारी के लिए बताता हूँ कि हमने लीस्ट काउंट को यहाँ पर सामने 0.001 सेंटीमीटर भी दिखाया हुआ है या 0.00001 मीटर, या हम कह सकते हैं 10 की पावर माइनस पाँच मीटर, या इसको 10 गुना 10 की पावर माइनस छः मीटर या 10 माइक्रोमीटर। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि इस screw gauge की हेल्प से हम 10 माइक्रोमीटर तक नाप सकते हैं, इसलिए हम इसको माइक्रोमीटर भी हम इसको बोल देते हैं। ये बाकी जानकारी सिर्फ आपको अलग से नोट करने के लिए है, लेकिन बाकी हम इसमें ऑब्जर्वेशंस सारी मिलीमीटर में लेंगे। आइए इसकी थ्योरी को जानें। The wires are drawn through standard dies, the holes are different standard size called gauge. आप जानते हैं अलग-अलग मोटाई के तारों को बनाने के लिए अलग-अलग होल्स से निकालते हैं, तो जिसका होल ज़्यादा होगा तो तार मोटा निकलेगा, अगर बारीक होल से निकालेंगे तो तार पतला होगा। इन तारों की मोटाई के अनुसार ही हम इसका गेज नापते हैं, जिसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड वायर गेज। प्रोसीजर को समझते हैं। पहला स्टेप है first of all calculate the pitch and least count of the screw gauge. अभी मैंने आपको बताया था इसका पिच था 1 मिलीमीटर और लीस्ट काउंट अभी आपको बताया था 0.01 मिलीमीटर। सेकंड स्टेप में find the zero error with its proper sign. Even when the zero error is nil, this fact too should be recorded. अगर आपके पास जीरो एरर निल आती है तो भी आपको अपनी ऑब्जर्वेशन टेबल में नोट करनी है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर इस screw gauge में यहाँ पर गैप है। जब हम इसको क्लोज करते हैं तो आप यहाँ ध्यान से देखें, जब ये स्टड दोनों स्टड आपस में टच करते हैं तो यहाँ पर आप ध्यान से देखें ये जीरो इस मेन स्केल के जीरो से कोइंसाइड कर रही है। लेकिन अगर हम इसको क्लोज करते समय ये जीरो को ओवरटेक कर जाए तो ये एरर हमारे पास नेगेटिव एरर होगी। लेकिन अगर यहां पर आप ध्यान से देखें, अगर हम इसको दोनों स्टड्स को मिला रहे हैं और ये हमारी वर्नियर स्केल जीरो पर पहुंचने से पहले ही रह जाए, अर्थात जीरो से राइट साइड में रहे, तो ये हमारे पास होगी पॉजिटिव एरर। इसको ध्यान आप इस प्रकार से रख सकते हैं जिस प्रकार से नंबर लाइन पर हम लेते हैं, राइट साइड को पॉजिटिव नंबर और लेफ्ट साइड को नेगेटिव नंबर। इसी तरीके से यहां पर आप ध्यान रख सकते हैं। अगर वर्नियर स्केल या सर्कुलर स्केल राइट साइड को है तो पॉजिटिव एरर होगी और जीरो के लेफ्ट साइड में आती है तो नेगेटिव एरर। आप ये बात भी ध्यान रखें, नेगेटिव एरर को मेन रीडिंग में जोड़ते हैं और पॉजिटिव एरर को घटाएंगे। थर्ड स्टेप लेते हैं। Now insert the wire between the screw and the stud of the screw gauge. अगर आपके पास कनेक्शन वायर हो तो आप उसका डायमीटर निकाल सकते हैं, रेजिस्टेंस वायर हो तो उसका डायमीटर निकाल सकते हैं, या फिर कोई आप आलपिन भी ले सकते हैं। इस आलपिन को आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसको खोलने के बाद यहाँ पर गैप बना। इसके बाद आपको इस गैप के बीच में इस आलपिन को पकड़ के और इसको यहाँ से स्क्रू करना है। यहाँ पर आप ध्यान देखें, यहाँ पर आप ध्यान से देखें, इस रैचेट को तब तक कसना है कि ये आपस में ये दोनों आलपिन इसमें प्रॉपरली ग्रिप हो जाए। आपको यहां से इसको अनड्यू प्रेशर नहीं देना। अगला step, record the reading on the main scale and add the two readings. आप इसके मेन स्केल की रीडिंग लें और इसका सर्कुलर स्केल का कौन सा पार्ट इस जीरो से कॉन्साइड कर रहा है वो भी आप नोट करें। यहां पर आप देख रहे हैं इस सर्कुलर स्केल का बयासीवां खाना जीरो के सामने है, तो यहां पर सर्कुलर स्केल को हम 82 डिवीजन नोट करेंगे और मेन स्केल में हम हमारा सर्कुलर स्केल जीरो और एक के बीच में है, अभी एक को क्रॉस नहीं किया है, तो इसलिए हम इसका मेन स्केल की रीडिंग जीरो लिखेंगे। अगर ये एक क्रॉस कर गया होता तब हम इसको एक लिखते। आइए अगले स्टेप में हम इस सर्कुलर स्केल को घुमा करके स्टड्स के बीच की दूरी को थोड़ा सा ज़्यादा कर दें, जिससे हम आलपिन को 90 डिग्री से घुमा सकें।
ऐसा करने से जिस डायरेक्शन में हमने पहले डायमीटर लिया था, उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अब हम डायमीटर लेना चाह रहे हैं। दोबारा से इसको कस देते हैं और फिर दोबारा से इसकी सर्कुलर स्केल को हम देखते हैं कि वो ज़ीरो से कितने पार्ट इसका कॉन्साइड करते हैं। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर इक्यासी भाग यहाँ पर कॉन्साइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे पास दूसरा डायमीटर D2 हमारे पास हो गया सर्कुलर स्केल के लिए 82। यहाँ पर आप देख रहे हैं जब आलपिन को राइट एंगल पर हमने रोटेट किया तो इस सर्कुलर स्केल के डिवीज़न है 81 और मेन स्केल उसी प्रकार से ज़ीरो पर है। तो यहाँ पर हमारे पास टोटल रीडिंग हुई मेन स्केल की ज़ीरो है और इसकी वर्नियर स्केल की रीडिंग 0.01 मल्टीप्लाई बाई 82, तो ये हमारे पास हुई 0.82। तो हमारे पास ये टोटल रीडिंग हुई 0.82 मिलीमीटर। अब हमें अगले स्टेप में इस आलपिन को यहाँ से निकाल करके किसी और कॉन्फ़िगरेशन में इसको रखना है और हमें इसी प्रकार से, जैसा कि आपको चौथे और पांचवें स्टेप में बताया था, हमें इसका डायमीटर निकालना है और उसके लिए हमें तीन ऑब्जर्वेशन लेनी है। इसके बाद आप देख रहे हैं इन तीन ऑब्जर्वेशंस का हमें मीन निकालना है और अगर आपके पास इस screw gauge में ज़ीरो एरर है तो उसको घटाना या जोड़ना है, लेकिन हो सके तो आप पहली बार ऐसा screw gauge लें जिसमें ज़ीरो एरर हो। ये आप अपने अध्यापक की सहायता से भी इसको ज़ीरो एरर पर सेट करा सकते हैं। आपको जानकारी के लिए बताएँ, इस ज़ीरो एरर को सेट करने के लिए आप यहाँ पर देख रहे हैं ये स्क्रू है, इसकी हेल्प से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ऑब्जर्वेशंस, आप इन ऑब्जर्वेशंस को अपनी कॉपी में नोट करके रखें, ये आपको लैब में हेल्प करेंगे। पहले आपको नोट करना है number of complete rotations of circular scale. तो यहाँ पर आपने देखा था, यहाँ पर एक कंप्लीट रोटेशन में ये पूरे 100 पार्ट ज़ीरो के सामने से गुजरे थे। तो यहाँ पर हुआ ये y की value 1। Distance moved by screw, जब हम इसको एक सर्कुलर पार्ट या एक रोटेशन देते हैं, जब हम इसको एक रोटेशन देते हैं तो हमारा स्क्रू आगे कितना खिसका, एक मिलीमीटर। तो यहाँ पर हमारे पास x की वैल्यू हुई वन मिलीमीटर। इसके बाद पिच, जिसको हमने P से डिनोट किया है, pitch P is equal to हमारे पास होगा वन मिलीमीटर और लीस्ट काउंट होगा हमारे पास 0.01 मिलीमीटर। यहां पर आप देख रहे हैं जीरो एरर, इसको हमने ई से डिनोट किया है। तीन बार हमें ये जीरो एरर निकाल के देखनी है। अगर आपका इंस्ट्रूमेंट जीरो शो करता है तो हमें यहाँ पर लिखना है zero point zero zero M M, second part में भी zero point zero zero M M, third में भी zero point zero zero M M. इसके बाद हमें इसकी मीन वैल्यू निकालनी है, ये भी हमारे पास zero point zero zero M M आएगी। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप यहाँ पर सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप इस प्रकार से एक ऑब्जर्वेशन टेबल बनाएं। आप आराम से अपनी कॉपी में इसकी स्केचिंग करें। पहले कॉलम में नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, इसके बाद रीडिंग अलोंग वन डायरेक्शन, इसको हमने डिनोट किया है डी वन से, और reading along the perpendicular direction D two, ये हमारे पास दूसरी रीडिंग आएंगी जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होंगी। तो पहले पार्ट में पिच स्केल रीडिंग, इसको हमने कैपिटल एम से डिनोट किया है, और पिच स्केल रीडिंग आपको पता है एक एम एम आई थी। तीसरे नंबर के कॉलम में number of circular scale division in line with main scale, जितने हमारे सर्कुलर स्केल के डिवीजन जीरो के सामने आते हैं वो हमें नोट करना है। इसके बाद हमें फोर्थ कॉलम में डायमीटर डी वन मिलेगा, ये हमारे पास टोटल रीडिंग आ जाएगी, इसको हमने डी वन से डिनोट किया है। और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में भी उसी प्रकार से पिच स्केल रीडिंग ये हमारे पास आई थी वन एम एम, और number of circular scale divisions in line with main scale, जो कि हमारे पास ये आपने देखा था 82 आए थे, और हमारे पास यहाँ पर diameter D two main scale plus number of divisions multiply by least count, ये हमारे पास टोटल रीडिंग आ जाएगी। और इन दोनों का आप यहाँ पर देख रहे हैं observed diameter D naught is equal to D one plus D two by two, तो यहाँ पर मीन डायमीटर आ जाएगा। इस प्रकार से आप, ये तो हमारे पास पहली ऑब्जर्वेशन हुई, इसी प्रकार से दूसरी और तीसरी निकालेंगे, क्योंकि हमें बाद में इन तीनों का मीन निकालना होगा। इसके बाद हमें ऑब्जर्वेशन टेबल से मीन डायमीटर निकालना है। हमें इसको वायर को अलग-अलग दिशाओं में रख करके इसका डायमीटर D1, D2 और D3 निकालेंगे। इसके बाद आप जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, इन तीनों का हमें मीन D1 plus D2 plus D3 को 3 से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारे पास आएगा मीन डायमीटर। ये हमारे पास मीन डायमीटर आता है 0.82 मिलीमीटर और मीन ऑब्जर्व डायमीटर ये हमारे पास हुआ 0.82 मिलीमीटर। और मीन करेक्टेड डायमीटर में क्योंकि हमारे पास जीरो करेक्शन या जीरो एरर हमने 0.00 ली थी तो हमारे पास एग्जैक्ट रिजल्ट आएगा इसका डायमीटर 0.82 मिलीमीटर। इसके बाद इसको आप रिजल्ट में लिख देंगे, the diameter of given wire as measured by using a screw gauge is 0.82 millimetre. आइए देखते हैं इस एक्सपेरिमेंट को करते समय हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी है। नंबर एक, check the working of screw gauge to ensure the free movement of screw. आप यहां पर देखें, अगर इस screw gauge का मूवमेंट फ्री ना हो, अर्थात हो सकता है जंग की वजह से या रखे रहने की वजह से आराम से ये नहीं घूमता हो। आप इसको देखें, अगर नहीं घूमे तो हमें दूसरा लेना है। सेकंड प्रिकॉशन है check the functioning of the racket. आप इसकी फंक्शनिंग भी देखें, जैसे ही आप इसको बंद करते हैं तो बंद करने के बाद आप इसको यहाँ से नहीं घुमा करके इस पार्ट से घुमाएं तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इसमें ये आवाज़ आने लगती है। तो हमें इसको यहाँ से ज़्यादा टाइट नहीं करना, इसको घुमाने से ही बस इसको थोड़ा सा प्रेशर देना है। Third, zero error should always be taken into account. अगर आपके screw gauge में जीरो एरर है, चाहे ये पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव, तो आपको कैलकुलेशंस में ये ज़रूर काउंट करनी है, नहीं तो हमारी ऑब्जर्वेशंस या हमारा रिजल्ट गलत आएगा। नेक्स्ट प्रिकॉशन है, if the screw gauge is free from error, this fact should also be recorded as nil. अगर आपके screw gauge में जीरो एरर नहीं है तो भी आपको इसको नोट करना है जीरो एरर को नील के रूप में। The screw should always be rotated in the same direction clockwise so that it lightly presses on the wire.
जब हम इस वायर को या आलपिन को यहाँ से कसते हैं तो जब ये बिल्कुल पास में आ जाए तो इस रैकेट को यहाँ से कसना शुरू करो। आप देख रहे हैं जब ये स्लिप होना शुरू हो जाए तो उसके बाद इस रैकेट को न घुमाएं। एक बात हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप यहाँ से ऑब्जर्वेशंस लें तो आंख को इसके नॉर्मल रखें, नहीं तो पैरेलैक्स एरर भी आ सकती है। आइए देखते हैं कि इसमें ऑब्जर्वेशंस लेते समय क्या-क्या गलतियों की संभावनाएं हो सकती हैं। आइए सोर्स ऑफ एरर देखते हैं। The wire may not be uniform cross section. हो सकता है आपका वायर या यहाँ पर हम आलपिन ले रहे हैं कहीं से मोटी पतली हो, तो उस केस में आपका डायमीटर एक जैसा नहीं आएगा। अपने लैब में जाकर जितना जल्दी हो सके करें और आप अपने अध्यापक की सहायता से screw gauge लेकर के और इसको लैब में परफॉर्म करें। धन्यवाद।